अस्सलाम welcome back to my YouTube channel. आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है टेम्परेचर रेगुलेशन इन amphibians, यानी टेम्परेचर में जो फ्लक्चुएशंस आती रहती हैं amphibians उसको कैसे कंट्रोल करते हैं। अब amphibians जो है ना बेसिकली एक्टोथर्म्स हैं। एक्टोथर्म्स कौन से होते हैं एनिमल्स? वो एनिमल्स जो अपनी बॉडी हीट जो है वो खुद जनरेट नहीं कर सकते, और जैसे जैसे इन्वायरमेंटल टेम्परेचर जो है वो चेंज होता है, एक्टोथर्मिक एनिमल्स का जो बॉडी टेम्परेचर है वो भी चेंज होता जाता है। यानी जैसे ही कोल्ड टेम्परेचर आया तो जो एक्टोथर्मिक एनिमल हैं वो इन्वायरमेंट का टेम्परेचर अडॉप्ट कर लेंगे, यानी ये रिजिस्ट नहीं कर सकते टेम्परेचर फ्लक्चुएशंस को। अब कोई भी ऐसा एक्वेटिक एनिमल जिसकी इंसुलेशन ना हुई हो या पुअरली इंसुलेटेड हो, यानी उसमें फर की लेयर्स कम हो या कोई भी इंसुलेटरी मटेरियल जो है वो कम हो, तो नो मैटर कि वो कितनी ज़्यादा मेटाबॉलिक हीट प्रोड्यूस करता है, जैसे ही वो हीट प्रोड्यूस करेगा उतनी जल्दी ही वो इन्वायरमेंट को रिलीज़ हो जाएगी, क्योंकि वाटर की हीट अब्जॉर्बिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं और आपको पता है amphibians भी वाटर से लिंक्ड हैं। अब amphibian जब वाटर में होते हैं ना तो वो टेम्परेचर ले लेते हैं अपने इन्वायरमेंट का, यानी जैसा इन्वायरमेंट का टेम्परेचर होगा, वाटर का टेम्परेचर होगा, वैसा ही एम्फीबियन बॉडी का भी टेम्परेचर होगा। लेकिन लैंड पे क्या करते हैं, लैंड पे वो अपने टेम्परेचर को किसी हद तक जो है वो स्टेबल कर सकते हैं और इनका बॉडी टेम्परेचर जो है वो डिफरेंट हो सकता है इन्वायरमेंटल टेम्परेचर से। अब हमने देखना है कि ऐसा कैसे होता है, टेम्परेचर रेगुलेशन कैसे होती है, बिहे-, बिहेवियर से। यानी इनमें ना ये अपने बिहेवियर, ऐसा बिहेवियर शो करते हैं जिससे इनका जो टेम्परेचर है ना वो डिफरेंट रहता है इन्वायरमेंट से, यानी टेम्परेचर को स्टेबल कर लेते हैं। सबसे पहले क्या होता है, देखें एवेपोरेशन के थ्रू जो हीट, का लॉस होता है तो उससे क्या होता है, कूलिंग हो जाती है। ये तो आपको भी पता है कि एवेपोरेशन जो है उसके रिज़ल्ट में कूलिंग होती है। अब amphibians जो है ना ये दिन के टाइम आपको पता है टेम्परेचर हाई होता है, तो amphibians बेसिकली रात को नज़र आते हैं, यानी ये नॉक्टर्नल्स होते हैं और रात को भी और दिन को भी ये ऐसी एरियाज़ में रहते हैं जो जहाँ पे टेम्परेचर कम होता है, यानी कूलर बोरोज हो सकती हैं या फिर लीफ लिटर वगैरह हो सकता है। Hottest part of the day में, यानी जब इनको लगे ना कि टेम्परेचर बहुत हॉट है, ये उसको सर्वाइव नहीं कर सकते, तो ये ऐसी जगह पे चले जाते हैं जहाँ पे टेम्परेचर कम होता है। अगर आउटसाइड टेम्परेचर कम हो, यानी सर्दियाँ हों फॉर एग्जांपल, तो amphibians क्या करते हैं, ऐसी जगहों पे ना ये बेसिकली जहाँ पे सनलाइट पड़ रही होती है, जहाँ पे सनलाइट, सन का डायरेक्ट एक्सपोजर होता है, वहाँ पे ये क्या करते हैं, बास्किंग करते हैं या डिफरेंट बॉडी पोजीशंस अटेन कर लेते हैं। ठीक है, वो बॉडी पोजीशंस इनकी हेल्प करती हैं कि ये मैक्सिमम हीट जो है वो ले सकें। और ये क्या कर सकते हैं कि बॉडी टेम्परेचर को 10 डिग्री सेंटीग्रेड ज़्यादा कर सकते हैं एयर टेम्परेचर से।
अक्सर क्या होता है कि जब ये खाना खा लेते हैं, अपना शिकार कर लेते हैं, फिर बास्किंग करते हैं, क्योंकि बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज़ होगा तो मेटाबॉलिज्म जो है वो भी इंक्रीज़ होगा और उससे क्या होगा, डाइजेस्टिव फंक्शंस इंक्रीज़ होंगे, ग्रोथ इंक्रीज़ होगी। ठीक हो गया। इसके अलावा क्या होता है कि amphibians जो है ना, इनका डेली भी टेम्परेचर फ्लक्चुएशंस होती रहती हैं और सीजनल भी होती हैं, लेकिन किसी हद तक इन्होंने टेम्परेचर टॉलरेंस को अडॉप्ट कर लिया है, यानी ये बिहेवियर की हेल्प से ख़ुद को टेम्परेचर की फ्लक्चुएशन से बचा सकते हैं। क्रिटिकल टेम्परेचर एक्सट्रीम्स की अगर हम बात करें तो गर्मियों में अगर टेम्परेचर 41 से ज़्यादा हो जाए तो इस, इनके लिए हार्मफुल होगा, और सर्दियों में टेम्परेचर जो है वो अगर 2 डिग्री सेंटीग्रेड से कम हो जाए तो इनके लिए हार्मफुल होगा। लेकिन बेसिकली जो सैलामेंडर्स हैं वो क्या करते हैं कि 2 से 27 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर जो है उसको बेयर कर सकते हैं, और फ्रॉग्स वगैरह जो हैं वो 3 टू 41 डिग्री सेंटीग्रेड का।